दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकती है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ नए इंटर्नशिप और जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में। ये अपडेट हमें टाटा जैसी कंपनी की तरफ से देखने के लिए मिल रही है और एक नहीं बल्कि मैं आप लोगों को इस तरह के चार अलग-अलग अपडेट देने वाला हूं। अगर आप इंटर्नशिप जॉब की तलाश कर रहे हैं तो आप मैं, मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। हम इस वीडियो में दोस्तों टाटा की तरफ से आई हायरिंग और कई इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी के बारे में वन बाय वन बात करेंगे। आप चाहे कॉलेज में पढ़ाई करते हैं, रिसेंट पास आउट है, आप सभी लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी है, हर की एलिजिबिलिटी अलग है। मैं चाहूंगा वीडियो में लास्ट तक बने रहें। वीडियो पसंद आएगी लाइक करिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप, Telegram ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे आपको इस तरह के अपडेट हमेशा मिलते रहते हैं। तो वीडियो में दोस्तों टाटा की अपडेट में तो आएंगे, लेकिन उसके पहले एक और काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए है। इंटर्नशिप से रिलेटेड मेरे को यार रेगुलर कमेंट आ रहा था कि सर हमें इंटर्नशिप करनी है, आप कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी बताइए जिसमें हमें घर बैठे हुए ऑनलाइन इंटर्नशिप करने के बाद प्लेसमेंट भी आसानी से उसी कंपनी में मिल जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पारती इंटर्नशिप हमें देखने के लिए मिल जा रही है। ये कंपनी दोस्तों सॉफ्टवेयर डेवलपर इंटर्न रोल के लिए हायर कर रही है। हाल ही में इसका नोटिफिकेशन आया है, आप देख सकते हैं रिमोट पोजीशन होने वाली है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंटर्न का रोल निकला हुआ है, वर्क लोकेशन रिमोट रहेगा, इंटर्नशिप ड्यूरेशन यहाँ पे थ्री से सिक्स मंथ का हो सकता है। इसके बाद आपको फुल टाइम पीपीओ भी ऑफर यहाँ पे किया जा सकता है। यहाँ पे दोस्तों आपकी कोडिंग स्किल्स काफी अच्छी होनी चाहिए और अगर आपको दोस्तों डेटा साइंस में इंटरेस्ट है तो आप लोग दोस्तों इस और काफी आसानी से इस इंटर्नशिप को पा सकते हैं। अच्छा, डेटा साइंस से मुझे ये भी याद आया दोस्तों कि अगर आप डेटा साइंस पे अपने आप को प्लेसमेंट भी अपना पाना चाहते हैं, आप सोच रहे हैं कि यार डेटा साइंस सिर्फ सीखे ही नहीं बल्कि प्लेसमेंट भी मिल जाए, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि Odin स्कूल ने अपने नए डेटा साइंस कोर्स का अनाउंसमेंट कर दिया है। कैसा बूट कैंप दोस्तों, जो कि आपको सिर्फ इंडस्ट्री ओरिएंटेड चीजें ही नहीं सिखाता है बल्कि टॉप कंपनी में प्लेसमेंट भी प्रोवाइड करता है और ये इनकी सक्सेस स्टोरीज में आप जाके चेक कर सकते हैं। अब तक दोस्तों कई आईटी और नॉन आईटी स्टूडेंट्स इसे करके अपनी प्लेसमेंट लगा चुके हैं। एक पूरी लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं जिसे आप लिंक्डइन में जाके इनके वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इतने सारे लोगों ने इस प्रोग्राम को किया है और आज ये अच्छी कंपनी में प्लेस है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि फ्रेशर आप हैं, क्या ये प्रोग्राम आपके लिए है, तो जी हाँ दोस्तों, चाहे आप एक फ्रेशर हैं, चाहे आपने करियर पे गैप ले लिया था या फिर आप एक फाइनल के स्टूडेंट हैं, आप सभी लोगों के लिए प्रोग्राम है। और इस प्रोग्राम में दोस्तों आप लोगों को ना कमाल की इनकी प्लेसमेंट असिस्टेंस मिलती है। अब तक देखिए दोस्तों, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है आपको देखने के लिए मिलेगा जहां पे आप लोगों को यार इतने लोगों के प्लेसमेंट जर्नी रिकॉर्ड देखने के लिए मिलेंगे जो आप इनके Website में जाके विजिट कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों इनके 500 से हायरिंग पार्टनर ज्यादा है जो कि दोस्तों स्पेशली उन लोगों को हायर करते हैं जो, जो कि दोस्तों Odin स्कूल के इस डेटा साइंस बूटकैंप को करते हैं। और इसकी जो फीस है वो है 99,000 प्लस जीएसटी। लेकिन आप अभी इसे है ना इसमें अगर अप्लाई करते हैं तो तीस हजार रुपए की स्कॉलरशिप और दस हजार रुपए का आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल सकता है, जिसके बाद आप सिर्फ और सिर्फ 59,000 में काफी अच्छा डिस्काउंट पाके इसे कर सकते हैं। इंडस्ट्री के हिसाब से देखेंगे तो काफी कम लो प्राइस में आप लोगों की ऑफर किया जा रहा है। बाकी इंटरेस्टेड है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिएगा और इसका फायदा उठाइएगा। तो ये तो हो गई बात डेटा साइंस की इस बूट कैंप प्रोग्राम के बारे में। और अब मैं आप लोगों को आगे दोस्तों बताता हूँ टाटा की तरफ से जो है ना अपडेट आई है उसके बारे में। तो मैं आपको पहले भी वीडियो में दोस्तों टाटा स्ट्राइव के बारे में बता चुका हूं। एक ऐसा प्लेटफॉर्म दोस्तों जहां पे टाटा आप लोगों को फ्री पे है ना चीजों को सिखाता है और इसके ऑफलाइन और ऑनलाइन है ना अवेलेबल होते हैं। जो भी क्लासेस है वो आपको फ्री में मिलती है, ट्रेनिंग मिलती है, फिर प्लेसमेंट भी आपको मिलती है। तो ये जो अपडेट है दोस्तों ये ट्रेनिंग की नहीं है, टाइम हायरिंग टाटा स्ट्राइव में ही आई है, उसके बारे में हम इस पे बात करने वाले हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि टाटा स्ट्राइव की तरफ से साइबर सिक्योरिटी के ऊपर वैसे आप लोगों को सर्टिफिकेशन ट्रेनिंग भी दी जा रही है, उसके ऊपर डिटेल वीडियो अलग से अवेलेबल है, उसे आप चाहे तो देख सकते हैं। अभी जो मैं आपको बता रहा था दोस्तों जो फुल टाइम हायरिंग टाटा की तरफ से आई है इसके बारे में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इनका करियर पेज है। अगर आप इनके करियर पेज में आएंगे ना तो यहाँ पे आप लोगों को कई सारे अपडेट्स देखने के लिए मिल जाएंगे, मतलब कई सारी हायरिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। एक से ज्यादा यहाँ पे आप भी देखने के लिए मिलेगी है ना। अभी हाल ही में ये सारे अपडेट आए हुए हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट का यहाँ पे रोल निकला हुआ है। साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी जॉब तलाश रहे हैं उनके लिए काफी बड़ी अपडेट है। देख सकते हैं फील्ड ऑपरेशन होने वाला है, हैदराबाद तेलंगाना लोकेशन के लिए हायरिंग चल रही है। और यहाँ पे इसके अलावा देख सकते हैं सेंटर मैनेजर, डोमेन फैसिलिटेटर, ऐसे कई सारे प्रोग्राम्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर स्पेशली बात की जाए इस साइबर सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट के बारे में, क्या अगर हम इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या क्वालिफिकेशंस डिटेल्स हमसे मांगी जा रही है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इसके लिए आप में से हर वो पर्सन जो कि साइबर सिक्योरिटी पे इंटरेस्ट रखता है वो इस पे अप्लाई कर सकता है। आप देख सकते हैं दोस्तों ऐसा फैसिलिटेटर जो आपको चीजें आनी चाहिए कि आपको यहाँ पे जो बताया गया है, पहला तो आपको साइबर सिक्योरिटी का एक अच्छा नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे जो बताई गई है दोस्तों C, C plus plus, Java, PHP, JavaScript जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आपको नॉलेज होना चाहिए। अगर आपके पास इसके ऊपर सर्टिफिकेशन जैसे क्रिप्टोग्राफी पे, नेटवर्क सिक्योरिटी पे, तो आप लोगों को एडिशनल यहाँ पे है ना फायदा होगा। इसके अलावा दोस्तों स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन होना चाहिए आपका। और इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीजें यहाँ पे लिखी गई है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर ली जाए तो इसके लिए बीटेक, एमसीए, एमटेक के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। जिन्हें अगर टीचिंग का एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई करेंगे तो उनके तो सिलेक्शन के ज्यादा चांसेस हैं। वैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे लिखा हुआ एक्सपीरियंस जीरो भी, तो अगर आपको ज्यादा इस और है ना टीचिंग का एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन आपको लगता है कि आप या साइबर सिक्योरिटी पे टाटा स्ट्राइव के किसी सेंटर में अच्छा नॉलेज दे सकते हैं तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास सीसीएनए का सर्टिफिकेट होगा, इथिकल हैकिंग का सर्टिफिकेट होगा, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट होने में और भी ज्यादा आसानी होगी। अप्लाई करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अप्लाई फॉर दिस जॉब पे क्लिक करके आप लोगों को सारी डिटेल फिल कर देना है। आई होप आपको ये अपॉर्चुनिटी पसंद आई होगी तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।